मक्की रखी गई है देखें आप कैसे मक्की का एक एक दाना निकल रहा है हलो ओनलाइन फैमिली वेलकम बैक टू माई यूट्यूब चैनल मैं रबानी बट आप सभी लोगों का अपने यूट्यूब चैनल पर तहे दिल से इस्तक्बाल करता हूँ फ्रेंज्ज आज मैं अपने गजन्स के साथ अपने घर आया हुँ और यहाँ से हम आपको दिखाएंगे क्या आली शान मंजर है क्या हर्याली है हमारे यहाँ की और इसके लावा हम आपको ले चलेंगे अपने गाओं की लाइफ के कुछ एक important हिस्से जो होते हैं उनके साथ भी रूबरू करवाएंगे आपको हम चक्की दिखवाएंगे और इसके साथ हम आपको waterfall check करवाएंगे गमगुल wildlife century wildlife century के इलावा अगर मैं बात करूँ तो moto vlogging आज के vlog में है आपको आज यह सब चीजें आज के इस vlog में देखने को मिलेंगी और आप लोग ऐसे ही हमारे चानल को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें थैंक्यू अगर आज बात के इस इस अग्याएं के इस अग्याएं कि अग्याएं के जा आएंगे और गाइज इस वसक्तम आप-्रोड राइडिं के यह बितन सिक्ए हैं रास्ता बितुल आपको प्रन साथ धिक्लिया है में रोड के हटके चॉंडी नी घौई को जा रहे हैं कर दोग के नीचे पहुंचे हुए हैं तो थोड़ा आपको पीछे का व्यू भी दिखाएं के आपको यहां की तो लेक है जिश्फॉंट के नाम से जानी जाती है अर्टिपिश्यल लेक है यह और आप इसर देखें किना आलिशान खुबसूरत दिलखश नेचर का यह मंजर है यह हवाएं आप शुचेते हैं यह जो नदी नाले हैं उनकी आवाजें दिख्या कितनी प्यारी चल रही है और उतना ही अच्छा चारों तरफ का यहां से नेचर और बीच से आप देखें इसके बाद आपको वाटर्फॉल दिखाएंगे रेचर करेंगे अच्ट स्क्राइब तरफ कर दिखेंगे अपने सामने देख पारे हैं, आप देख सकते हैं कितने बड़े बड़े पत्थर हैं, यह नदी नाले इस वक्त सूख चुके हैं, बरफबारी का सीजन है, ग्लेशियर्स होंगे, तो बरफ पिगलेगी और यहां पर फ्लड आता है, बरसात के मौसम है, और यह पुल जो दिख यह चक्की, कितनी पुरानी है, देखने से ही लग रहा है, लकडी निकल चुकी है, पत्थर क्लियरली दिख रहे हैं, विजिबल है, तो यह गाउं की चक्की है, आटा पीस्ते, यहां पर मकी का, गेहूं का, और भी कई चीज़े, चावल की भी कई बर पीसा जाता है, और आ हमारे पीछे आप देखें, दूप खिली हुई है, और हम आपके लिए वीडियो शूट कर रहे हैं, और जो वीडियो को देख रहे हैं, ज़रूर लास्ट दक देखें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और यह मक्की पीसने के बाद, यहां फिर ग्य और अभी हम पहुँच गए हैं चक्की में, और नीचे आप देखें टरबाइन सी घूमती है, एक फैन इसका और पानी कितने फास होके बाहर निकलता है, अभी हम चलते हैं अंदर चक्की देखते हैं, और यह देखें आप चक्की मक्की रखी गई है, देखें आप कैसे मक् आटा निकल रहा है, और यह घूमने के बाद आटा निकलता है, और यह किसी का भी यहां पे लगवाग फोनमबर्ज भी लिखे हुए हैं कि जरूर यहां पे आएं, यह गाउं की चक्की का सिस्क्की देखें आप, यहां पे गहूं भी है, मक्की भी है, औकेजनिली चावल और यह आटा निकाला जा रहा है, जो फस जाता है यहां पे, और यह जो बड़ा सा आपको होल दिख रहा है, इसमें मक्की डली हुई है, और वो दाने दाने करके अलग-अलग निकलती है, और यह पिस्ट्रे के बाद देखें आप, यह आटा और अगर मैं आपको बात करू इसमें की मक्की के लिए जो पानी का सोर्स रहता है, वो यह कुल देखें आप जो लकडी की बनाई जाती है, एकदम फोर्स से पानी जो है, इस चक्की के अंदर जाता है, टरबाइन घुमती हो और फिर वो उसके बाद गोल-गोल चकर जो उसको घुमाता है, फिर जाकर के पिस्ती ही है, तो यह इसका एक काफी एहम हिस्सा है, यह कुल कहा जाता है इसको लोकल लैंग्विज में, इसी बीचे दो सामने की और निकलते हुए, और अभी हमें भूख भी लग रही है, कुछ खाने के लिए भी लाए हम, कुछ कदम की दूरी पे, गमकुल श्याल पे ही वाइड लाइफ संचुरी स्टार्ट होती है, और यह जिस्टिक चंबा में है, जहां से मैं हूँ, यहां से लिखे आती है, जम्मो किसमीर के बौडर तक यही वाइड लाइफ संचुरी रहती है, तो कुछ एक लिए तक हम य रूबरू करवाते हैं कुछी वाजियों से यहां की चल लगे ती और इस वक्त हम फ्रेंज उतर के जा रहे हैं, वाइड लाइफ संचुरी का आप यह नजारा देख रहे हो, कितना हसीन आलिशान यह मनजर हमारे सामने है, धूप धलने वाली है और इसके बीच हम नीचे के तरफ उतर रहे हैं, और आप देखें क्या हर्याली है यहां पर स्क्राइब्स और इसी बीच हमारे पास अब ही थोड़ा खाने के लिए नमकीम, नट क्रैकर्कर्स, पीनेट्स, अखरोट और मुंफली पहुंच चुकी है और अब हम इस फिर थोड़ी देर में अटैक करेंगे, भूपी काफी जदा लग रही है और अभी हमें यहां शॉप से सिर्फ यही मिल पाया है